हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Code Help. तो आज हम वापस आए हैं, हमने बाइनरी सर्च का पूरा कॉन्सेप्ट समझ लिया है, बेसिक से लेके फेमस से लेके एडवांस टाइप के क्वेश्चन सारे कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम आ चुके हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर, जो कि है Sorting. Sorting में हम डिफरेंट टाइप की Sorting एल्गोरिथम्स को समझने वाले हैं। स्टार्ट कर रहे हैं पहले टाइप के साथ, जो कि Selection Sort. ठीक है, Selection Sort सबसे आसान Sorting एल्गोरिथम है। Sorting क्या होता है आपको दर्शाते हैं अभी एक मिनट के अंदर। ठीक है, तो एक एग्जांपल आपको देते हैं, उसके थ्रू चीज़ें आपको बहुत आसानी से क्लियर होने लग जाएंगी। पहले हम यहाँ पे लिख देते हैं जो हमारा टॉपिक है। हमारा टॉपिक क्या है? हमारा टॉपिक है कि यार Selection Sort. मेरा टॉपिक है Selection Sort. मैंने क्या बोला दोस्त, बहुत आसान है। मैंने बोला कि एक एरे बनाओ, ठीक है, इस एरे में कुछ कुछ वैल्यूज पड़ी होगी, वैल्यूज क्या होंगी देख लेते हैं। मैंने बोला कि यार एरे में जो स्टार्टिंग में वैल्यू थी ना यार, वो कुछ इस प्रकार की है कि यहाँ पे one seven nine two three zero इस प्रकार है। मैंने बोला इसको सॉर्ट अगर मैं कर दूं, या फिर मैं बोलूँ सॉर्टेड एरे, तो अगर मैं बोलूँ इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है तो किस प्रकार का हो जाएगा, आपका एक एरे बन जाएगा सबसे पहले। ठीक है, इसमें अपने एलिमेंट डालोगे और आपके एलिमेंट क्या आ गए, zero one two three seven nine. तो आप देख पा रहे हो यार कि इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर, इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर मैंने अपने एलिमेंट्स डाल दिए हैं। तो मैं कह सकता हूं कि ये एलिमेंट जो है, ये एलिमेंट जो हैं वो सॉर्टेड हो चुके हैं, मैं इस प्रकार बोल सकता हूँ। ठीक है, तो इसको मैं सॉर्टेड कहता हूँ। जब मैं Sorting की बात करता हूँ तो मैं इसी एक ऑर्डर में अरेंज करने की बात करता हूँ कि यार इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर दो या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करो, इनको मैं सॉर्टेड बोल देता हूँ। ठीक है, तो ये चीज़ हमें समझ में आ गई कि Sorting का क्या मतलब होता है। सर्चिंग ऑलरेडी थोड़ा बहुत देख चुके हैं, लीनियर सर्च क्या होता है, बाइनरी सर्च क्या होता है, वो सब देख चुके हैं। Sorting की हम बात कर रहे हैं। हमारे सामने एल्गोरिथम है जिसका नाम है Selection Sort. Selection Sort क्या होता है सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा। आगे आगे जाएंगे सब कुछ समझेंगे, Time Complexity क्या होगी, Space Complexity क्या होगी, worst case Complexity क्या होगी, Best case Complexity क्या होगी, यूज केस क्या होगा, Code कैसे करना है, DryRun में कैसे करना है, सब कुछ देखेंगे। शुरुआत करते हैं सिंपल। पहले शुरुआत में हमने बात करी कि what is Selection Sort. हमने एक पार्ट डिस्कस किया जिसका नाम है व्हाट. अगर मैं आपको अगले पेज पर ले जाऊं और बोलूं कि दोस्त यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे what is selection sort.
so video में आगे बढ़ने से पहले एक बार बात करते हैं Coding Ninjas के बारे में। इस फ्री DSA कोर्स को आप तक पहुंचाने में कंटेंट क्वालिटी, कंटेंट एक्सपर्टीज से लेकर वीडियो स्पॉन्सरशिप तक एक मेजर चंक जो है Coding Ninjas ने सपोर्ट किया है ताकि आप तक कोर्स पहुंच पाए। Thanks to them. Coding Ninjas क्या है? It is one of the largest coding education platform जहां पर आप बहुत प्रकार के कोर्सेज दे सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज के अंदर, आप चाहते हैं डेवलपमेंट कर लूँ यार, मशीन लर्निंग कर लूँ, एंड्रॉइड कर लूँ, वेब डेवलपमेंट कर लूँ, सिस्टम डिजाइन कर लूँ, Core subject O S D B M S वगैरह पढ़ लूँ, मैं यार DSA कर लूँ जावा पाइथन किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो आप यहाँ से वो पेड कोर्सेज ले पाएंगे। सबसे प्यारी चीज़ जो लोग तारीफ करते हैं Coding Ninjas की वो ये कि यहाँ पर one on one doubt resolving support available है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो एक से दो घंटे में रिजॉल्व कर दिया जाएगा। कोर्सेज जो बनाए जाते हैं बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं कि अगर आप मेहनत डालेंगे तो आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाला है। कोर्स बनाने वाले बंदे ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनियां फोड़ चुके हैं, तो उसके आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। लैंग्वेज की अगर बात करें, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको हिंट वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो अब आप समझदार हैं, आपके पास ये लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, इस पर क्लिक करके आप ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो कि मैक्सिमम है वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।
यानी अब मैं बात करने वाला हूँ कि आपका Selection Sort क्या होता है, क्या वाली चीज़ हम समझने वाले हैं। तो मैंने बोला बहुत दोस्त बहुत आसान चीज़ है, कुछ भी नहीं करना होता। आपको क्या करना होता है, डिफरेंट डिफरेंट राउंड्स खेलने होते हैं। जैसे बॉक्सिंग होती है ना, बॉक्सिंग हम खेल रहे होते हैं तो बॉक्सिंग में बहुत सारे राउंड्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी Selection Sort के अंदर जब मैं Selection Sort की बात करता हूँ तो यहाँ भी बहुत सारे राउंड होते हैं, डिफरेंट राउंड्स होते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं डिफरेंट पासेस होते हैं, ठीक है। और आप क्या करते हो, हर एक राउंड के अंदर, हर पर्टिकुलर राउंड के अंदर आप क्या करते हो, आप एक स्मॉलेस्ट एलिमेंट उठा के ले आते हो, स्मॉलेस्ट एलिमेंट लाके उसको राइट प्लेस कर देते हो, राइट जगह पर प्लेस कर देते हैं। तब मैं समझ में आ गया कि यार Selection Sort के अंदर मेरे पास बहुत सारे राउंड्स होने वाले हैं और हर एक राउंड के अंदर मैं क्या करूंगा, एक मिनिमम एलिमेंट को उठा के लाऊंगा और उसको उसकी सही जगह पर प्लेस कर दूंगा। थोड़ी बहुत चीज़ें समझ में आई है, जब तक Example नहीं समझ दिखेगा हमें तब तक हमें चीज़ें ढंग से समझ में नहीं आने वाली है, ठीक है। तो चलो Example हम एक बार देख लेते हैं। हमारे सामने मान लो कि एरे जो है वो कुछ इस प्रकार का है कि यार मेरे एरे के अंदर क्या कॉन्टेंट पड़ा हुआ है, sixty four, twenty five, twelve, twenty two और इलेवन। ये मेरा एरे है दोस्त, ये मेरा एरे है और इसके अंदर ये सारा कंटेंट पड़ा हुआ है। ये चीज़ मैं समझ में आ चुकी है यार, ये कंटेंट पड़ा हुआ है एरे के अंदर, इंडेक्स zero one two three four इस प्रकार। मैंने क्या बोला कि दोस्त राउंड वन चला, बहुत सिंपल है। मैंने बोला दोस्त राउंड वन चला दे, ठीक है। तो स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहले हम राउंड वन के साथ। राउंड वन क्या कहता है यार, सबसे पहले अपने सारे एलिमेंट लिख लो, sixty four, twenty five, twelve, twenty two, eleven. मैंने क्या बोला, जो आपकी पोजीशन है, जो आपकी मैंने बोला स्टार्टिंग में आई आपका यहाँ पर है, तो यानी आपका आई यहाँ पर होगा, यानी आई आपका जीरो है स्टार्टिंग के अंदर। तो मैंने क्या बोला कि यार इस इंडेक्स पे इस पूरे एरे की सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू डाल दो। तो मुझे क्या दिख रहा है यार, मुझे अब यहाँ पे ये दिख रहा है कि यार सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू इलेवन, तो मैंने क्या किया, इलेवन को सिक्सटी फोर से स्वैप करवा दिया।
बहुत बढ़िया। क्या आंसर निकल के आया? आंसर निकल के आया eleven twenty five twelve twenty two sixty four. बहुत बढ़िया, ये मेरा रिजल्ट हो गया। अब मैंने क्या बोला दोस्त, राउंड टू पे चलो। राउंड टू में आ गए। राउंड टू में मैंने क्या बोला कि मुझे पता है कि ये वाली वैल्यू तो ऑलरेडी सही जगह प्लेस हो चुकी है। अब मुझे करना है ये जो सेकंड प्लेस है यहाँ पर राइट वैल्यू प्लेस करनी है। तो मैंने क्या बोला यार कि अभी आपके आई की वैल्यू जो है वो है वन, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको चेक करना है कि यार इस पोजीशन पे इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू आनी चाहिए। तो मुझे क्या दिख रहा है, मुझे दिख रहा है यार कि बहुत सिंपल है, इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व को ट्वेंटी फाइव से अपने को स्वैप कर देना है। तो आंसर क्या निकल के आ गया, आंसर आ गया eleven twelve twenty five twenty two sixty four. बहुत बढ़िया। अब मैं चला गया राउंड थ्री पे। राउंड थ्री पे जब मैं गया तो मुझे किसकी चिंता करनी है, मुझे इस पोजीशन पे राइट वैल्यू डालनी है, इस इस पर्टिकुलर पोजीशन पे इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू डालनी है, ठीक है। यहाँ पे मेरे आई की वैल्यू क्या आ गई है, अब आई की वैल्यू टू हो चुकी है। तो मुझे क्या करना है, मुझे आई टू पे इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू डालनी है। और अगर मैं ध्यान से देखूँ तो मुझे क्या दिख रहा है कि यार मिनिमम वैल्यू है ये, तो ये इसके साथ स्वैप होनी चाहिए। तो आपका आंसर क्या आ गया, आपका आंसर आ गया eleven twelve twenty two twenty five sixty four, ठीक है। अब आप गए राउंड फोर में, राउंड फोर में चले गए आप। राउंड फोर में आप चले गए तो आप किसके लिए चिंता करने वाले हैं, I is equal to three के लिए चिंता करने वाले हैं। यानी कि आप कह रहे हैं कि मुझे इस पोजीशन पे इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू डालनी है। डन है। मैंने क्या बोला, इस पोजीशन पे इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू डालनी है। मैंने क्या देखा यार वो तो ऑलरेडी पड़ी हुई है, इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू क्या है, ट्वेंटी फाइव ही है। तो ट्वेंटी फाइव को अगर मैं ट्वेंटी फाइव से ही स्वैप करवा दूँ तो क्या फर्क पड़ता है, तो हमारा काम हो गया। तो यही हमारा आउटपुट रहने वाला है। अब मैं कहाँ चला गया, अब मैं चला गया राउंड नंबर फाइव पे। क्या मुझे यहाँ जाने की नीड है, ध्यान समझते हैं। Eleven twelve twenty two twenty five sixty four. Last element को सॉर्ट करने के लिए तो कहाँ ही जाएगा यार, लास्ट एलिमेंट के लिए तो आगे वाले यार में देखा कुछ पड़ा ही नहीं है, तो राउंड इसकी नीड ही नहीं है। तो इसका मतलब मेरे टोटल कितने राउंड चलने वाले हैं, अगर मेरे पास जैसे इस केस में एन जो था वो फाइव था, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने थे, फाइव थे। इस केस में एन जो था वो फाइव था, तो मुझे क्या दिखा कि टोटल कितने राउंड चले हैं, टोटल चार राउंड चले हैं। तो राउंड कितने चल गए टोटल, टोटल राउंड चल गए एन माइनस वन, ठीक है। क्या हमें चीज समझ में आई? तो हमें क्या समझ में आता है कि कोई भी वैल्यू अगर पड़ी हुई है एरे के अंदर तो हम क्या कर रहे हैं, हम पह, हम यहाँ से शुरू करते हैं। यहाँ पे क्या आएगा, इस इंडेक्स पे क्या वैल्यू पड़ी हुई होगी, जो इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू होगी, ठीक है। अब मान लो कि आपने ये वाला इंडेक्स सॉर्ट कर लिया, यहाँ पे मिनिमम वैल्यू आ गई, आपका ये चार वैल्यू पड़ी हुई है। आपने बोला कि इस इंडेक्स पे क्या आएगा, जो इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू होगी, आपने इसको भी सॉर्ट कर लिया। अब यहाँ ये तीन वैल्यू पड़ी, आपने बोला इस इंडेक्स पे क्या आएगा, जो इन तीनों की मिनिमम वैल्यू होगी, बहुत बढ़िया, आपने ये भी कर लिया। फिर ये दोनों बची, आपने बोला इस इंडेक्स पे क्या आएगा, जो इन दोनों की मिनिमम वैल्यू होगी, बहुत बढ़िया, आपने ये चार सॉर्ट कर ली। ये तो लास्ट है, यहाँ तो कुछ करने की नीड ही नहीं है, तो आपका जो एरे है वो सॉर्ट हो चुका है। इस प्रकार आपके एल्गोरिथम काम कर रही है यार, ये हमें चीज़ समझ में आ चुकी है, ठीक है। बहुत प्यारी चीज़ है, ज़्यादा मुश्किल काम हम कर ही नहीं रहे हैं, ठीक है। तो एक बार अगर हम समझें कि यार इसकी Time Complexity क्या होगी, कॉम्प्लेक्सिटी की अगर हम बात कर लें, यहाँ पे हमने बोला कि दोस्त कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी? या फिर मैं ऐसा करूँ कि आपको मैं एक बार ना Code करके दिखा दूँ, उसके बाद कॉम्प्लेक्सिटी समझाऊं तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। तो एक बार इसका Code करने का ट्राई कर लेते हैं, उसके बाद चीज़ें ज़्यादा आसान होंगी हमारे लिए। हमारे सामने एक क्वेश्चन पड़ा हुआ है, क्वेश्चन वही कहता है Selection Sort करके दिखाओ। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे क्या किया है, पहले इंडेक्स पे आपने इस पूरे की मिनिमम वैल्यू डाल दी, आपको दिखा थर्टीन मिनिमम है, थर्टीन आपने स्वैप करवा दिया। सेवेंटी टू के लिए आपने पूरे आगे के एरे में से मिनिमम वैल्यू निकाली ट्वेंटी नाइन, वो स्वैप कर दिया। इस प्रकार आपका Selection Sort काम कर रहा है। एक एग्जाम्पल आपको यहाँ पे देखने को मिल गया, ठीक है। मैंने बोला दोस्त इसको इंप्लीमेंट करना चाहता हूँ मैं, बहुत आसान है, करके देखते हैं कैसे होगा, ठीक है। अब सिंपल लॉजिक है, हम करने का ट्राई करते हैं। हमने क्या बोला था यार, जैसे कोई भी वैल्यू अगर पड़ी हुई है तो मैं आई कहाँ से स्टार्ट करता हूँ, जीरो से, और उस केस के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू निकालता हूँ, ठीक है। और फिर हमने क्या बोला था कि यार अगर अगले राउंड पे पहुंच गए तो आई कहाँ होगा, वन पे, और मैं इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू निकालता हूँ। बहुत बढ़िया। उसके बाद मैंने क्या बोला था, ये टोटल आई आ गया टू पे, फिर आप इस पूरे एरे की मिनिमम वैल्यू निकालते हैं। हमें क्या दिख रहा है, एक तो लूप चल रहा है जो कि आई को लेके जा रहा है आगे तक, कहाँ तक जा रहा है हमें पता है कि यार ये यहाँ तक चलेगा, I is equal to three तक, और फिर रुक जाएगा। तो मुझे क्या दिख रहा है कि मेरे आई की वैल्यू कहाँ जा रही है, आई की वैल्यू मेरी जा रही है I equal to zero से लेके I less than n minus one तक, है ना। ये चीज़ मुझे समझ में आ रही है। ये तो एक लूप तो मुझे चलता हुआ दिख रहा है। और फिर हर इस आई की वैल्यू के लिए, हर आई के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मिनिमम फाइंड आउट कर रहा हूँ। तो मुझे क्या दिख रहा है कि अगर मुझे इन चार का मिनिमम निकालना है तो यहाँ पे एक और लूप लगाना पड़ेगा। तो यार मुझे मिनिमम फाइंड करने के लिए एक लूप और निकालना पड़ेगा। डन है, सही है। तो मुझे कुछ कुछ समझ में आया, मैं एक बार Code करने का ट्राई करता हूँ, चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी। चलो, मैंने बोला कि एक फोर लूप मैंने चलाया, आई जीरो से लेके मैं कहाँ तक लेके जा रहा हूँ, आई लेके जा रहा हूँ मैं एन माइनस वन तक, एन माइनस वन, पहला लूप चला दिया। अब मैंने जो मिनिमम वैल्यू है ना, मैंने बोला कि यार जिस इंडेक्स में पड़ा हुआ हूँ, मान लो कि यहाँ पर जो आई जीरो था, तो मैंने बोला कि मैंने अभी स्टार्टिंग में ना इसी को मिनिमम मान लिया, स्टार्टिंग में मैंने इसी वैल्यू को मिनिमम मान लिया है। अब मैं जब आगे जाऊंगा मिनिमम निकालूंगा, मान लो ये मेरा मिनिमम आ गया, तो मैंने इन दोनों वैल्यू को स्वैप करवा दिया। स्टार्टिंग मैंने इसी को मिनिमम मान लिया है। अगर मुझे कोई भी नंबर यहाँ पर इससे छोटा मिल जाता है तो भाई मैं उसको स्वैप करवा दूंगा। कैसे समझते हैं इस चीज़ को, मैंने बोला कि यार मिनिमम का इंडेक्स स्टोर कर लेता हूँ, इनका इंडेक्स क्या है, आई, इस पे आप जिस पे आप अभी करंटली खड़े हो वही मिनिमम का इंडेक्स हो गया। फिर मैंने बोला एक और लूप चला गया दोस्त, आपने बोला चला दिया, for int j is equals to, आपको कहाँ से चलाना है, मैंने आपको क्या बोला था, अगर आई आपका वन है तो आपको क्या करना है, इस पूरे एरे के लिए फाइंड आउट करना है। इसको तो आपने ऑलरेडी मिनिमम मान लिया है, तो आपको यहाँ से लूप चलाना पड़ेगा, है ना। इसको तो आपने ऑलरेडी कंसिडर कर लिया है यहाँ पे मिनिमम इंडेक्स को आई लेके, कंपेयर को हम करा रहे होंगे आगे जाके, तो आपको यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपने लिखा for j I plus one j less than n j plus plus, ठीक है। इस प्रकार आपने लूप को चलाया। अब आप क्या करने वाले हैं, हमने बोला कि दोस्त अगर ऐसा कोई एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, मैंने बोला A R R of min index, अभी तक जो मिनिमम नंबर हमारे पास है अगर उससे भी कोई छोटा एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, मान लो कि A R R of J जो है वो छोटा है मिनिमम वाले से भी, अच्छा यानी कि कोई ऐसा एलिमेंट पड़ा है जो इस एरिया के अंदर लाई करता है, ये जे का एरिया है और ये नंबर तो हमने बता दिया कि मिन इंडेक्स है। हमने बोला कि यार इसमें कोई ऐसा नंबर है जो कि मिन इंडेक्स से भी छोटा है, हो तो यानी मिन इंडेक्स तो गलत जगह पॉइंट करा रखा है, तो मिन इंडेक्स क्या होना चाहिए, मिन इंडेक्स तो उस केस में जे ही होना चाहिए, ठीक है। या आपने अब ये कर लिया, फिर आप इस लूप से बाहर आए, आपने बोला कि यार इनको ना स्वैप करा दे, आपने बोला स्वैप करवा दे किसको, A R R of min index वाले को, किसके साथ, आई के साथ, ठीक है। मैंने बोला आपका Code हो गया, मैंने बोला इतना ही Code था, थोड़ा और साफ सुथरा कर दूं आपके लिए इसको। यहाँ पे एक ही स्टेट एक ही लाइन है तो मुझे यहाँ पे करली ब्रेस की नीड नहीं है, बिना अगर जब इफ़ के नीचे एक ही लाइन हो तो करली ब्रेस की नीड नहीं होती यार, ज़रूरी नहीं होता। तो इतना सा आपका Code है। मैंने बोला रन करके देखो एक बार, आपने चला के देखा, आप देखते हैं क्या होता है, सारे आंसर सही आ गए। मैंने बोला सबमिट भी करके देख लो, मैंने सबमिट किया, करेक्ट आंसर आ गया, बहुत बढ़िया। अब मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू दोबारा समझाऊंगा ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए, ठीक है। यहाँ पे आपका एग्जाम्पल पड़ा हुआ है six two eight four ten. तो हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल उठा रहे हैं यार, सिंपल सा एग्जाम्पल है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। ये कहता है six two eight four ten, बहुत बढ़िया। मैंने क्या बोला कि दोस्त सबसे पहले ना ये वाली पोजीशन सॉर्ट करो कि यहाँ पे ऐसा मिनिमम एलिमेंट लेके आओ। क्या करो कि यार इस पोजीशन पे इस पूरे एरे का मिनिमम एलिमेंट आना चाहिए। मुझे क्या दिख रहा है यार कि मिनिमम एलिमेंट इस पूरे एरे का क्या है, टू है। तो मैंने क्या किया, मैंने बोला कि दोस्त कुछ नहीं करना, इन दोनों को स्वैप कराना है। तो क्या हो गया, two six eight four ten, अगले राउंड पहुंच गए। अब मैंने क्या बोला, इस पोजीशन के लिए क्या करो, इस पूरे एरे का मिनिमम निकालो। मुझे क्या दिख रहा है वो क्या है, फोर है, तो बहुत आसान है। इसका मतलब मुझे सिक्स और फोर को रिप्लेस कराना है। ये क्या हो गया, two four eight six ten, बहुत बढ़िया। अब मैंने बोला कि यार इस पोजीशन के लिए सॉर्ट करना है। मैंने क्या बोला, इस पोजीशन के लिए इस पूरे एरे का मिनिमम निकालो, बहुत आसान है। इसके लिए क्या करना है, आपको एट को सिक्स से सॉर्ट करवा दिया आपने, इस पूरे एरे के मिनिमम से बात कर, मतलब सिक्स से स्वैप करवा दिया। फिर आपका आंसर क्या आ गया, आपका आंसर आ गया कि यार two four six eight ten. अब हमें इस पोजीशन को सॉर्ट करना है, इसके लिए हमें इस पूरे एरे का मिनिमम निकालना पड़ेगा। इस पूरे एरे का मिनिमम क्या है, ऑलरेडी एट है, तो एट को एट से स्वैप करके आई हो जाएगा, है ना। तो हम अब पहुंच गए यहाँ पर। जब हम यहाँ पे पहुंचते हैं तो हमें पता हमारा आई जो है वो जीरो से एन माइनस वन तक चलता है, तो इसका मतलब हमारा जो एरे है वो सॉर्ट हो चुका है। तो ये हमारा सॉर्टेड एरे है।
ठीक है, मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको लॉजिक समझ में आ गया होगा यार कि हम करना क्या चाह रहे हैं। एक और एग्जाम्पल पकड़ते हैं। आ, ये क्या है, ये क्या एग्जाम्पल कहता है कि four three two one, four three two one. मैंने बोला पहले यार हमें ये वाली पोजीशन सॉर्ट करनी है, तो इसके लिए मैं इस पूरे एरे का मिनिमम निकालूंगा। इस पूरे एरे का मिनिमम क्या है, वन है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें वन और फोर को स्वैप करवाना पड़ेगा। तो ये क्या बन गया, ये बन गया वन थ्री टू फोर। अब हमें क्या करना है, हमें इस पोजीशन को सॉर्ट करना है। इसके लिए मुझे इस पूरे एरे का मिनिमम निकालना पड़ेगा जो कि क्या है, टू। तो इसका मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें टू और थ्री को स्वैप कराना पड़ेगा। ये बन गया वन टू थ्री फोर, बहुत बढ़िया। अब मैंने बोला कि दोस्त हमें क्या करना है, हमें इस पोजीशन को सॉर्ट करना है। उसके लिए हमें इस पूरे एरे का मिनिमम निकालना पड़ेगा जो कि क्या है, थ्री। ऑलरेडी थ्री पड़ा हुआ है वहाँ पे, तो कुछ करने की नीड ही नहीं है। ठीक है, फिर हम पहुंचे यहाँ पर, पर हम यहाँ तो पहुंचते ही नहीं है क्योंकि लास्ट एलिमेंट है, क्योंकि आई हमारा कहाँ तक चलता है, जीरो से लेके लेस देन एन माइनस वन तक। तो इसका मतलब हमारा एरे जो है वो सॉर्ट हो चुका है। इस प्रकार हमने ये क्वेश्चन कर लिया। ठीक है भैया, Code कैसे करा एक बार समझा दो, समझ में नहीं आ रहा। बहुत बढ़िया, समझा देते हैं। आपको ये चीज़ समझ में आ गई कि हम आई जीरो से लेके एन माइनस वन तक जा रहे हैं, लेस देन एन माइनस वन तक जा रहे हैं। जैसे कोई भी एलिमेंट हो तो हम कहाँ जाते थे, हम सेकंड लास्ट एलिमेंट को सॉर्ट करने का सोचते थे, लास्ट एलिमेंट को सॉर्ट करने का कभी सोचते नहीं थे क्योंकि ऑलरेडी सॉर्टेड होगा। ठीक है, मतलब लास्ट अगर मान लो आपने ये चार सॉर्ट कर दिए हैं और लास्ट बचा हुआ है तो सॉर्टेड आना है सर पहले से ही, वो आपको करने की नीड ही नहीं है। क्योंकि आप क्या करते हो, आप एक पर्टिकुलर एलिमेंट के लिए उसके आगे वाले एरे को देखते हो, लास्ट एलिमेंट के आगे तो कोई एरे पड़ा ही नहीं है, तो यानी वो ऑलरेडी सॉर्टेड पड़ा हुआ है, इसलिए हम लेस देन एन माइनस वन कर रहे हैं। तो हमें दिख गया कि पहला लूप हमें जीरो से लेकर एन माइनस वन तक चलाना है। हमें दिख गया जीरो से लेकर लेस देन एन माइनस वन तक हमने लूप चला दिया। हमने क्या बोला, जिस इंडेक्स पे अभी हम हैं, मान लो मैं इस इंडेक्स पे हूँ जीरो पे, मैं इसको स्टार्टिंग में ही मिनिमम मान लेता हूँ, मैं इसको स्टार्टिंग में ही मिनिमम मान लेता हूँ। और फिर मैं क्या करूंगा, मैं आगे के एरे को ट्रैवर्स करूंगा और जैसे जैसे मुझे कोई भी एलिमेंट इस वाले एलिमेंट से छोटा मिलता जाएगा, इसको आपके लिए आसान करता हूँ और अच्छा दिखने में अच्छा कर देता हूँ। चलो दोबारा से कर देते हैं इस चीज़ को एक बार। तो मैं इसको आपके लिए थोड़ा आसान कर देता हूँ। मैंने कहा आपको यार कि मेरे पास एक एरे पड़ा हुआ है ऐसा, इसमें चार एलिमेंट पड़े हुए हैं, इन चार एलिमेंट की वैल्यू क्या है, ए बी सी डी, इनका इंडेक्स क्या है, जीरो वन टू थ्री। तो मैंने बोला अगर मेरा I is equal to zero है, अगर मैं पहले एलिमेंट के लिए सॉर्ट करने का ट्राई कर रहा हूँ, तो मैंने क्या किया, मैं उसके इंडेक्स को पहले मिनिमम इंडेक्स मान लूंगा कि यार ये जो एलिमेंट यहाँ पे पड़ा है ना वो मिनिमम ही है। और फिर मैं क्या करता हूँ, फिर मैं आगे के जो एरे बचा हुआ है उसमें ट्राई करता हूँ यार कि कोई भी वैल्यू कि कोई भी वैल्यू ऐसी एग्जिस्ट करती है जो मेन इंडेक्स पे जो वैल्यू पड़ी है उससे छोटी हो। ठीक है, तो मैंने क्या बोला कि मान ले यार बी लेस देन ए आ गया, हमने यहाँ पे कंपेयर किया कि यार बी जो है वो लेस देन ए आ गया, अच्छा तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, जो मेरा मिनिमम इंडेक्स था ना वो मिनिमम वैल्यू को दर्शा रहा था, बट अब तो वो मिनिमम वैल्यू रही नहीं क्योंकि ए से छोटा तो बी भी है, तो बी का इंडेक्स आंसर होना चाहिए, तो बी का इंडेक्स क्या है वन। इस प्रकार आपने मिनिमम इंडेक्स को अपडेट कर लिया। ठीक है, जब आपने अपडेट करके बाहर निकले तो आपका मिनिमम इंडेक्स क्या दिखा रहा होगा, जो भी इस पूरे एरे में मिनिमम वैल्यू होगी उसका इंडेक्स दर्शा रहा होगा आपका मेन इंडेक्स। तो आपने सिंपल सी बात कही यार कि मेरा आई अभी कहाँ पे है, यहाँ पे है, और मेन इंडेक्स मेरा ऐसा इंडेक्स को दर्शा रहा है जो कि मिनिमम है, उन दोनों को स्वैप कर दो।
इतना आपने कर दिया कि हमने पता था यार ये जो है मिनिमम है, तो आपने इन दोनों को स्वैप करा दिया, तो आपका आंसर आ गया बी ए सी डी। ये समझ में आ चुकी है। एक न्यूमेरिकल एग्जाम्पल लेके समझाऊंगा और अच्छे समझ में आएगा। मैंने बोला था कि यार ये है फाइव और ये है थ्री और ये है सिक्स और ये है नाइन, ले लो, चलो नाइन ले लो इस प्रकार। और मैंने बोला कि ये एक एरे है दोस्त और यहाँ पे इंडेक्स है zero one two three zero one two three. मैंने बोला स्टार्टिंग आपकी ना आई जो है जीरो पे पड़ा हुआ है। अच्छा आई अगर जीरो पे पड़ा है तो मैंने क्या किया होगा, जो मेरा मेन इंडेक्स है उसको ही मैंने अभी जीरो ही मान लिया होगा, यानी कि मैंने बोला होगा कि यार मिनिमम वैल्यू जो पड़ी है मेरी वो फाइव ही है। मैंने मान के चल लिया कि अभी मेरी मिनिमम वैल्यू फाइव ही है, ठीक है। अब मैंने क्या बोला कि यार आगे के ना पूरे एरे में जाओ, यानी यहाँ से यहाँ तक पूरे एरे में जाओ और चेक करो कोई ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट करती है जो कि मिनिमम इंडेक्स पे जो वैल्यू पड़ी है उससे छोटी हो। समझे बात? मैंने बोला आगे के पूरे एरे पे जाओ और चेक करो कोई ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट करती है जो कि मिनिमम इंडेक्स पे जो वैल्यू पड़ी हुई है उसके छोटी हो। मैंने बोला क्या थ्री छोटा है, क्योंकि थ्री चेक कर लिया पहले, थ्री लेस देन फाइव, अरे थ्री तो छोटा है यार, इसका मतलब मुझे मिनिमम इंडेक्स अपडेट करना पड़ेगा। मिनिमम इंडेक्स क्या दर्शाता है? मिनिमम एलिमेंट, तो मिनिमम एलिमेंट को अपडेट करना पड़ेगा। मिनिमम इंडेक्स का हो गया, मिनिमम इंडेक्स पहले जीरो था, अब क्या हो गया थ्री का इंडेक्स दैट इज वन, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब मेरा मिनिमम इंडेक्स क्या हो गया, वन हो गया, और मिनिमम एलिमेंट क्या हो गया, थ्री हो गया, बहुत बढ़िया। अब मैं सिक्स पे गया, मैंने कंपेयर किया कि यार क्या सिक्स लेस देन थ्री है, थ्री क्यों लिखा मैंने, फाइव क्यों लिखा, क्योंकि यार मिन इंडेक्स अपडेट हो गया ना इसलिए, नहीं नहीं है। फिर मैं नाइन पे गया, मैंने लिखा कि नाइन लेस देन थ्री है, उसने बोला नहीं है। तो इस प्रकार मैंने मिन इंडेक्स की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई, यानी कि इस पूरे एरे के अंदर यहाँ तक जो मिनिमम वैल्यू है वो है थ्री और उसका इंडेक्स है वन। तो मैंने क्या बोला यार ये मेरी मिनिमम वैल्यू है इस पूरे एरे में, तो तू क्या कर भाई, इन दोनों वैल्यूज़ को स्वैप करवा दे। क्या कर, इन दोनों वैल्यूज़ को स्वैप करवा दे। तो मेरा आंसर क्या निकल के आएगा अगर मैं आपको यहाँ दिखाऊं, थ्री फाइव सिक्स नाइन। इस प्रकार आप स्वैप वाली गेम खेल रहे हैं। मैं मान के चल रहा हूँ कि अब आपको चीजें समझ में आ चुकी है, ठीक है। चलो अब हम कॉम्प्लेक्सिटी आपको दर्शाते हैं। मैंने आपको क्या दिया कि दोस्त हमें क्या दिख रहा है कि ऊपर जो है जीरो से लेके एन माइनस वन तक आप जा रहे हो पहले लूप में, और फिर आप नीचे क्या कर रहे हो, नीचे आप आई प्लस वन से एन तक जा रहे हो, इस प्रकार लेस देन एन तक, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँगा यहाँ पे पहले सबसे पहले Space Complexity देखते हैं, Space Complexity क्या है इस सोल्यूशन की, ठीक है। Space Complexity की बात करते हैं, क्या मैंने इसको सॉल्व करने के लिए कोई एक्स्ट्रा स्पेस लिया है? ये तो जो इनपुट आया इसको इनपुट आया, इसको मैं नहीं लेके चल रहा अभी, ठीक है। मैंने बोला कि क्या Selection Sort परफॉर्म करने के लिए मैंने कोई एक्स्ट्रा मेमोरी ले ली क्या? मैंने तो ये वेरिएबल बनाए हैं, मैंने ये वेरिएबल बनाए हैं, मैंने वेरिएबल बनाया, बस खत्म। तो जब मैं सिर्फ वेरिएबल बनाता हूँ तो मेरी Space Complexity क्या होती है, कांस्टेंट टाइम होता है। तो Space Complexity हमारे इस केस में क्या हो गई, बिग ओ ऑफ वन। अब मैं Time Complexity की बात करता हूँ, मैंने बोला Time Complexity बताओ यार, Time Complexity समझा दो एक बार। चलो मैंने आपको बोला था कि अगर यहाँ पे पांच चीजें हैं, एक बी सी डी ई, तो मैं ए के लिए क्या करता था, यहाँ पे चार कंपैरिजन चला करते थे ना, डन है। और मान लो कि ऐसा आ गया A B C D E. अब मैं बी के लिए क्या करता था, यहाँ पे तीन कंपैरिजन चला करते थे, ठीक है। ऐसे करते करते क्या होता था, लास्ट में आपके सिर्फ एक कंपैरिजन चलता था। तो अगर मैं बोलूँ कि आपके एरे का साइज जो है वो एन है, तो पहले आपके एन माइनस वन कंपैरिजन चलेंगे, फिर एन माइनस टू चलेंगे, कहाँ तक चलेगा, वन तक चलेगा। अच्छा, तो यानी कि one plus two plus three से लेके n minus two plus n minus one, ये किसके इक्वल आता है, n into n minus one upon two. ठीक है, मैथ्स पढ़ी हमने यार ग्यारहवीं बारहवीं की, हमें पता है इस चीज़ के बारे में कि यार ये ऐसा होता है। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो ये क्या निकल आएगा, अगर n square minus n upon two, और मुझे पता अगर मैं इसको बिग ओ नोटेशन में ले जाऊँ तो मेरा आंसर क्या आएगा, ओ ऑफ एन स्क्वायर। तो मेरी Time Complexity क्या आ गई, ओ ऑफ एन स्क्वायर आ गई Selection Sort की। ठीक है, ये चीज़ हमें समझ में आ चुकी है, Selection Sort की Space Complexity आ गई और Time Complexity आ गई। अब मैं कहता हूँ कि दोस्त ठीक है, ये सब बातें समझ में आ रही है, मुझे Best case और worst case की कॉम्प्लेक्सिटी दर्शा दो। Best case की कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, Time Complexity की बात कर रहा हूँ, और worst case की कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी। अगर मुझे कोई भी एरे सॉर्ट करना है और उसका Best case क्या होगा, मान लो कि मेरे पास कोई भी एरे इनपुट में है और मुझे उसको सॉर्ट करना है, तो Best case क्या हो सकता है, Best case ये हो सकता है कि वो एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है। <laughs> वो एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है। तो मान लेते हैं कि one two three four five, तो मैं वन के लिए क्या करूंगा, यहाँ से मिनिमम ढूंढ के लाऊंगा, मुझे थोड़ी पता है सॉर्टेड है कि नहीं है, तो चार कंपेरिजन कर ही रहा हूँ। टू के लिए क्या करूंगा, यहाँ से मिनिमम ढूंढ के लाऊंगा, तीन कंपेरिजन कर ही रहा हूँ, यहाँ दो कंपेरिजन कर रहा हूँ, यहाँ एक कंपेरिजन कर रहा हूँ। तो मुझे क्या समझ में आया कि यार सॉर्ट हो चाहे ना हो, कंपैरिजन तो मैं उतने करने ही वाला हूँ। तो Best case में भी मेरी कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो ओ ऑफ एन स्क्वायर ही रहने वाली है, जहाँ पे एन है आपके साइज एरे का, और worst case में जहाँ पे उल्टा हो फोर थ्री टू वन इसको सॉर्ट करना है इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर, तो यहाँ पर ही मेरा यार एन स्क्वायर कंपैरिजन समझ आ गई ये चीज़ में कि यार ठीक है, Best case में वही कॉम्प्लेक्सिटी रहने वाली है और यार worst case में वही कॉम्प्लेक्सिटी रहने वाली है। बहुत बढ़िया, ठीक है, ये चीज़ हमें समझ में आ चुकी है। Code हमने अब तक कर लिया, DryRun हमने कर लिया, best case worst case, time complexity निकाल लिया, Space Complexity निकाल लिया। मैंने बोला यूज केस क्या है भैया, आपने तो बोला ना कि बहुत सारे एल्गोरिथम सिखाओगे, Selection Sort सिखाओगे, Bubble Sort सिखाओगे, क्विक सॉर्ट होती है, मर्ज सॉर्ट होती है, मैं ये कब यूज़ करूंगा Selection Sort? तो मैंने बोला दोस्त बहुत आसान है। मैंने बोला दोस्त जब भी तेरे एरे का साइज स्मॉल होगा ना यार, जब भी तेरे एरे का साइज स्मॉल होगा, आपको एरे या वेक्टर या कोई लिस्ट दे रखी हो और आपको बोल रहा हो कि यार इस पर Sorting Sorting चलानी है, तो मैंने बोला जब भी तेरा वो साइज स्मॉल होगा तो दोस्त Selection Sort के बारे में थोड़ा सोच के देखियो। ये इसका यूज़ करता है, छोटे साइज पे अच्छा काम करता है, जहाँ पे मेमोरी कंस्ट्रेंट्स होते हैं आपके पास कि यार थोड़ा मेमोरी यूजेज हल्का ही रखना, ठीक है, वहाँ पे इस चीज़ को आप यूज़ में ले सकते हैं। तो आपसे अगर एप्लीकेशन का पूछो, यूज़ केस के बारे में पूछेगा Selection Sort कब यूज़ करोगे, तो आप बोल सकते हो दोस्त जब मेरा साइज स्मॉल होगा तो उन यूज़ केसेस में मैं भाई इस एल्गोरिथम को अडॉप्ट करने वाला हूँ। ये चीज़ हमें समझ में आ चुकी है, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो हमने अब तक क्या देख लिया, हमने अब तक देख लिया what हमने अब तक देख लिया Time Complexity में Best case, हमने देख लिया worst case, हमने देख लिया इसका यूज़ केस क्या है, यानी ठीक है यूज़ केस हमने ऊपर देख लिया, हमने इसका Code देख लिया, हमने इसको DryRun करके देख लिया, ठीक है। तो हमने सब कुछ समझ लिया कि यार ठीक है, इस प्रकार से हम Selection Sort करने वाले हैं। और नाम से पता लगा Selection Sort, सिलेक्ट में आप मिनिमम सेलेक्ट करके ला रहे हो और उसकी सही जगह पे उसको रख रहे हो, ठीक है। तो इस प्रकार आपकी Selection Sort एल्गोरिथम यहाँ पे खत्म करते हैं। आपको समझ में आ गई होगी, ये मैं आशा करता हूँ। और बहुत ही आसान चीज़ है, ज़्यादा कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत आसान सी चीज़ है। आप करने बैठेंगे तो आपको और मज़ा आएगा। कृपया इसको ज़रूर इंप्लीमेंट करें और चीज़ें आपके सामने एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो हमें सारी की सारी चीज़ें हम समझ चुके हैं, हमें चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। Homework में क्या दूं भैया मैं? बहुत बढ़िया। Homework में दोस्त एक काम करो, मैंने आपको एल्गोरिथम यहाँ पर DryRun करके समझा दिया, मैंने आपको Code करके समझा दिया, आपको अच्छे से समझ में आ चुके। मैंने आपको यार फ्लो चार्ट समझाए थे पहले लेक्चर के अंदर, मैंने बोला कि यार इसका ना फ्लो चार्ट मुझे एक बार बना के देना, इस एल्गोरिथम का फ्लो चार्ट बनाना। अगर आपने इसका फ्लो चार्ट बना लिया तो इसका मतलब है कि आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है। आपसे फ्लो चार्ट नहीं बन पा रहा है तो आपने पहली वीडियो ढंग से नहीं देखी है, या फिर आपको ये वाली वीडियो समझ में नहीं आई। दो तो आप दो में से कोई एक गलती आप कर रहे हैं, ठीक है। एक और Homework आपको चेक करना है कि यार क्या ये एक स्टेबल एल्गोरिदम है या नहीं है, स्टेबल और अनस्टेबल। पहले आपको सीखना है कि यार स्टेबल और अनस्टेबल एल्गोरिदम होता क्या है। ऑर्डर प्रिजर्व करने वाली चीज़ होती है बस, और कुछ नहीं होता। ऑर्डर प्रिजर्व क्या होता है भैया, <laughs> ये आपको खुद एक बार सर्च करना है, ठीक है। आ, मैं क्यों दे रहा हूँ Homework में यार, क्योंकि ये ना इतना कुछ इंटरव्यू पूछा जाता नहीं है स्टेबल और अनस्टेबल वाली चीज़। तो एक बार आप खुद इसको सर्च करेंगे और पहले आप देखेंगे यार होता क्या है, what is a stable और अनस्टेबल एल्गोरिदम, और फिर आपको चेक करना है कि Selection Sort कौन सी है, वो स्टेबल है या फिर अनस्टेबल है। मैं नहीं बताऊंगा, आप खुद ढूंढ के लाओगे, ठीक है। ये दो चीज़ें आपको करनी है, फ्लो चार्ट आपको क्रिएट करके लाना है और आपको चेक करना है कि स्टेबल है कि अनस्टेबल है। बाकी हमने डिस्कस कर लिया आप selection sort, best case complexity, worst case complexity, code हमने देख लिया, DryRun हमने कर लिया, यूज केस हमने देख लिया, किस चीज़ में हम इसको यूज़ करने वाले हैं। तो चीज़ें आपके लिए बहुत क्लियर हो चुकी हैं कि ठीक है इस प्रकार Selection Sort काम करता है और मुझे समझ में आ चुका है। बहुत बढ़िया। तो आपके आने वाली वीडियोस कुछ Sorting के ऊपर रहने वाली है और मज़ा बहुत आएगा। छोटी छोटी वीडियोस होंगी, कृपया देखते रहें और जोश अपना हल्का ना रखें। पुरानी वीडियोस में आप ऐसे डर गए एकदम से कि अरे भैया क्या हो गया क्या हो गया, अरे चल रहे हैं यार, <laughs> टाइम ही कितना हुआ है, हमें बीस दिन में वीडियोस बनाते हुए, आगे तीन महीने पड़े हैं दोस्त, बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं। तो टेंशन मतलब भैया क्वेश्चन नहीं हो रहे, क्वेश्चन नहीं हो रहे। इस फेज में बहुत सारा ऐसा टाइम आएगा जब आपसे क्वेश्चन नहीं होंगे, कोई बात नहीं, हिंट ले लेंगे, क्वेश्चन एडिटोरियल पढ़ लेंगे, किसी और का सोल्यूशन पढ़ लेंगे, पर मेहनत तो मारो दोस्त, डरो मत, डरो मत। इतनी बड़ी बड़ी ऐसे कुछ पहाड़ नहीं टूट गया कि डरने बैठ गए हो। <laughs> कोडिंग ये एक दिन में आएगी तो दो दिन में आ जाएगी, दो महीने आएगी तो तीन दिन में आ जाएगी, तीन तो एक हफ्ते में आ जाएगी, आ जाएगी, बड़ी गारंटी है, ठीक है। तो शुरू में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियोस में। और मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि आपको एक एक्सप्लेनेशन समझ में आई है या नहीं आई है। अगर आ गई है तो बहुत बढ़िया, नहीं आई है तो एक बार रिपीट करके देख लो। अगर चलो नहीं आई, एक बार और समझाता हूँ जाने से पहले, मुझे सेटिस्फेक्शन मिल जाएगी, ठीक है। मैंने आपको बोला कि चलो और एग्जाम्पल और ले लेते हैं। तो यहाँ पे क्या दिखा हमने, हमने बोला हमारा एग्जाम्पल क्या है, हमने बोला कि यार सेवन वन फोर थ्री नाइन, बहुत बढ़िया। मैंने बोला ठीक है दोस्त, इसको एक बार एरे में कन्वर्ट कर दिया, ये रहा एरे तुम्हारा, ये तो इंडेक्स लिख दो zero one two three four. मैंने बोला स्टार्ट कर रहा हूँ I is equal to zero के लिए। मुझे क्या पता है अगर मैं I is equal to zero के स्टार्ट कर रहा हूँ तो मैंने शुरू में ही मान लिया कि यार यही मेरी मिनिमम वैल्यू है, मैंने शुरू में अज्यूम कर लिया इस चीज़ को, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, जब मैं आई जीरो ले रहा हूँ तो मैंने बोला कि मिन इंडेक्स भी जीरो हो गया, ये स्टार्टिंग में कर लिया मैंने। अब मैंने क्या बोला दोस्त, आगे वाले एरे मैंने कंपेयर करके ला एक बार। मैंने क्या बोला कि दोस्त आगे वाले एरे में, ये वाले एरे में कंपेयर करके ला और चेक कर कोई मिनिमम इंडेक्स से छोटी वैल्यू है क्या, कोई ऐसी वैल्यू है जो मिनिमम इंडेक्स वाली वैल्यू से छोटी हो, ऐसा कुछ ढूंढ के ला। आपने बोला ठीक है चेक कर लेते हैं। आपने पहले वन को चेक किया, आपने लिखा कि दोस्त one less than seven, ओ ट्रू हो गया। जब ये ट्रू हो गया तो आपको अपडेट करना पड़ेगा। जब ये ट्रू होता है तो आपको अपडेट करना पड़ता है क्या, मिनिमम इंडेक्स, क्योंकि मिनिमम इंडेक्स क्या दिखा रहा है, मिनिमम वैल्यू को। तो आपने बोला कि यार इसको अपडेट करना पड़ेगा, तो मिनिमम इंडेक्स की वैल्यू क्या हो गई, वो हो गई ये वाला इंडेक्स, दैट इज वन। बहुत बढ़िया, आगे बढ़े, मैं फोर पे गया, मैं फोर पे गया तो मैंने बोला कि यार आ, हमारी कंडीशन क्या थी, हमारी कंडीशन थी कोई ऐसा नंबर जो लेस देन हो मिनिमम इंडेक्स से, ये कंडीशन थी, कोई ऐसा नंबर जो लेस देन हो मिनिमम इंडेक्स की वैल्यू से, ये कंडीशन थी। तो हमारा कोई ऐसा नंबर क्या है, फोर लेस देन है और मिनिमम इंडेक्स कहाँ है वन, और वन पे क्या वैल्यू पड़ी है वन, नहीं यार फॉल्स है, फॉल्स है तो क्या करना होता है, इग्नोर कर दे यार, ठीक है। आगे हम गए, क्या नंबर है थ्री, मैंने थ्री को चेक किया वन से, फॉल्स है, सेम इग्नोर कर दे। आगे गए नाइन, मैंने नाइन चेक किया, नाइन लेस देन वन, नहीं यार फॉल्स है, इग्नोर कर दे। बहुत बढ़िया, तो ये वाली गेम समझ में आ गई मुझे। और मुझे क्या समझ में आया कि यार for I is equal to zero minimum index क्या आ रहा है, मिनिमम इंडेक्स क्या आ रहा है, वन आ रहा है दोस्त। तो इनको स्वैप कर दे, इनकी वैल्यूज को स्वैप कर दे। तो जब मैं जीरो और वन वाली वैल्यू को स्वैप करता हूँ तो मेरा आंसर क्या बनता है, one seven four three nine. मेरा आंसर क्या बन गया, one seven four three nine. मैंने इसको एरे की फॉर्म में बना लिया दोबारा, zero one two three four. मैंने बोला I is equal to one के लिए गेम खेलो एक बार, ठीक है, I is equal to one के लिए एक बार गेम खेलो और इसी को मिनिमम इंडेक्स मान लो स्टार्टिंग में। मिनिमम इंडेक्स क्या हो गया, वन हो गया। अब मुझे करना है, मुझे आगे वाले एरे में जाना है, कोई ऐसा नंबर ढूंढ के लाना है जो कि इस सेवन से छोटा होगा। बहुत बढ़िया, चलो मैंने बोला कि दोस्त बहुत आसान गेम है, गलती मत करियो। तो आप गए, आपने बोला फोर चेक करता हूँ, आपने बोला फोर लेस देन सेवन, भाई साहब ट्रू आ गया।
ट्रू आ गया तो मिनिमम इंडेक्स को अपडेट करना पड़ेगा। तो आपने लिख दिया मिन इंडेक्स की वैल्यू क्या हो गई, फोर का इंडेक्स क्या है, two is equals to two. बहुत बढ़िया। आगे गए थ्री, थ्री को आपने कंपेयर किया मेन इंडेक्स पे जो वैल्यू पड़ी है, मेन इंडेक्स कौन सा है, टू, टू पे क्या वैल्यू पड़ी है, फोर, फोर। और यहाँ मुझे क्या दिखा कि थ्री लेस देन फोर जो है वो क्या आ रहा है, वो आ रहा है ट्रू। बहुत बढ़िया। तो जब ट्रू आएगा मुझे मेन इंडेक्स को अपडेट करना है। तो अब मेरा मेन इंडेक्स क्या हो गया, थ्री का इंडेक्स क्या है, थ्री। तो आपका मेन इंडेक्स क्या हो गया, थ्री। अगले वैल्यू पे गए जो कि है नाइन, नाइन को मैंने कंपेयर किया मेन इंडेक्स पे जो वैल्यू पड़ी है यानी थ्री पे जो वैल्यू पड़ी है, थ्री पे क्या वैल्यू पड़ी है, थ्री पे थ्री ही पड़ा हुआ है, तो मैंने इससे कंपेयर किया, ये आ गया फॉल्स। फॉल्स के केस में मुझे क्या करना होता है, मुझे इग्नोर करना होता है। तो अब इन शॉर्ट मुझे क्या दिख रहा है, I is equal to one के लिए मेरा मेन इंडेक्स क्या आ गया, मेन इंडेक्स थ्री आ गया। तो अब मैंने क्या बोला, वन और थ्री को स्वैप कर दो भाई, वन इंडेक्स और थ्री इंडेक्स पे जो वैल्यू पड़ी है उनको स्वैप कर दो, यानी इसको इस वैल्यू से स्वैप कर दो। मेरा आंसर क्या आ गया, मेरा आंसर आ गया one three four seven nine, ये मेरा आंसर आ गया क्योंकि मैंने इन दोनों वैल्यू को स्वैप कर दिया। ठीक है, तो अब मेरा एरे बन गया कि यार one three four seven nine, मैंने थोड़ा अच्छी सी फॉर्म में डाल दिया क्या, इसको ऐसे कर लो, इसको ऐसे कर लो, ज़ीरो वन टू थ्री फोर। अब मैंने क्या बोला दोस्त, पहले हम I equal to one के लिए चला चुके हैं, अब ऐसे कर I equal to to के लिए खेल के दिखा। I equal to के लिए मैंने बोला कि मेन इंडेक्स को शुरू में टू ही मान लो। अब क्या करो, अब चेक करके आओ क्या आगे वाले एरे में कोई ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट करती है जो मिन इंडेक्स पे वैल्यू पड़ी है उससे छोटी हो। क्या मतलब है कि आगे वाले एरे में कोई ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट करती है जो कि इस फोर से छोटी हो, ये चेक करना है। चेक कर लेते हैं। हमने क्या बोला कि यार seven less than four false है, इग्नोर करना है। फिर मैंने बोला nine less than four false है, इग्नोर करना है। तो मैंने क्या बोला, for I is equal to two min index is equal to two. तो यार आपने क्या किया, इन शॉर्ट आपको फोर को फोर से ही स्वैप करवाना है, है ना। तो आपका वही सेम एरे बन गया। आपका एरे क्या बन गया, आपका एरे बन गया one three four seven nine. आपने इसको रखा यहाँ पे इस प्रकार ज़ीरो वन टू थ्री फोर। अब आप गए I is equal to three के प्रोसेसिंग करने, मैंने बोला I is equal to three के लेना यार, मेन इंडेक्स को थ्री ले लेना। अब चेक करो क्या आगे वाले एरे में कोई ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट करती है जो कि सेवन से छोटी हो, ये हम चेक करने गए। तो बहुत सिंपल गेम थी यार, हमने लिखा कि यार नाइन लेस देन सेवन, क्या आंसर आया, फॉल्स, इग्नोर करना है। यानी कि I is equal to three के लिए मिन इंडेक्स थ्री आ रहा है, तो इसका मतलब मुझे थ्री इंडेक्स को थ्री से ही स्वैप करना पड़ा है। ठीक है, तो सेवन को मैंने सेवन से स्वैप करवा दिया, मेरा आंसर क्या आ गया, मेरा आंसर आ गया दोस्त one three four seven nine. और मुझे पता है कि यार हमेशा आई जो है वो less than N minus one तक ही चलता है।
ठीक है, तो यहाँ पर आपकी Sorting खत्म हो गई, ये आपका सॉर्टेड एरे आ गया। तो आपको चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है, बड़ा आसान था। मैं आई लेता हूँ, जो मैं आई लेता हूँ उसको मिनिमम इंडेक्स मान लेता हूँ, और उसके बाद उसमें चेक करता हूँ कि आगे वाले एरे के अंदर कोई ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट करती है क्या जो कि आपके मेन इंडेक्स पे जो वैल्यू पड़ी है उससे छोटी हो, बस इतना चेक करता हूँ। अगर है तो अपडेट कर दो, नहीं है तो इग्नोर कर दो, सिंपल। तो इतना था आपके Selection Sort के अंदर। मैं समझता हूँ कि मैं आशा करता हूँ आपको ये समझ में आ चुका होगा अच्छी तरीके से। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।